दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
हैं।
आज की पहली खबर में देखिए, बिहार पुलिस में सिपाही के पदों पर बम्पर भर्ती, तीन महीने के अंदर होगी बहाली, जाने पूरा अपडेट। जी हाँ देखिए, बिहार में पुलिस सिपाही की तैयारी कर रहे बेरोजगार युवाओं के लिए अच्छी खबर है। बिहार पुलिस में सिपाही के पदों पर विज्ञापन जारी होने के तीन महीने के अंदर हो बहाली कर दी जाएगी। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के अध्यक्ष एवं पूर्व डीजीपी डॉक्टर संजीव कुमार सिंघल उर्फ एस के सिंघल ने ये बात कही है। बता दें कि आने वाले दिनों में बिहार पुलिस में करीब सड़सठ हजार से ज़्यादा पदों पर भर्ती की जाएगी। इसमें करीब आधे पद सिपाही और उसके समकक्ष पोस्ट होंगे। वहीं देखिए, केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के अध्यक्ष एस के सिंघल ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि पुलिस विभाग में अलग अलग पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाले जाएंगे। वहीं नोटिफिकेशन जारी होने के तीन महीने के भीतर बहाली कर दी जाएगी, यानी कि अभ्यर्थियों को ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। बड़ी खबर में देखिए, स्वास्थ्य विभाग में एक लाख साठ हजार बहाली, डॉक्टर नर्सों की गृह जिलों में होगी तैनाती, मंत्री तेजस्वी यादव का बड़ा ऐलान। जी हाँ देखिए, बिहार के सरकारी अस्पतालों में काम करने वाले डॉक्टर और नर्सों की गृह जिलों में पोस्टिंग होगी। उप मुख्यमंत्री स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव ने राज्य के चौबीस जिलों में फाइलेरिया उन्मूलन के लिए सर्वजन दवा सेवन अभियान की शुरुआत करते हुए यह घोषणा की है। उप मुख्यमंत्री ने ज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में खुद विभागीय अधिकारियों के साथ दवा खाकर अभियान का आगाज किया। इस मौके पर विभाग की ओर से चलाई जा रही योजनाओं का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार का प्रयास तभी सार्थक होगा जब हम टीम के रूप में काम करें। सरकार की कोशिश है कि चिकित्सा कर्मियों को कोई परेशानी न हो, इसके लिए डॉक्टर व नर्सों की गृह जिले में तैनाती की जाएगी। अस्पतालों का कायाकल्प होगा, पुराने भवनों के स्थान पर नए भवन बनाए जाएंगे और कुछ का जीर्णोद्धार होगा। मरीजों की सुविधा के लिए विभाग एक लाख साठ हजार नौकरी देगा। बाड़ीकर में देखिए, बिहार में दो दिनों बाद गिरेगा तापमान, पूरे राज्य में तेज हवा चलेगी। जी हाँ देखिए, बिहार में मौसम का मिजाज बदल रहा है, सर्दी कम हो रही है, लेकिन सुबह और शाम को इसका खासा असर देखने को मिलता है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार प्रदेश में अगले 48 घंटों के बाद पछुआ हवा की गति में वृद्धि होगी। वहीं कुछ जगहों पर हवा की गति 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा तक रहने की संभावना है। वहीं न्यूनतम तापमान सामान्य से दो चार डिग्री गिरेगा। वहीं देखिए, इसी बीच पटना समेत प्रदेश के कई शहरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में आंशिक वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं प्रदेश के उत्तरी भागों के सुपौल व पूर्णिया में घने कोहरे का प्रभाव बना रहा है। वहीं देखिए, पछुआ हवा के प्रभाव के चलते प्रदेश के दक्षिणी भागों का मौसम शुष्क बने होने के साथ ही उत्तरी भागों में कोहरे का प्रभाव अभी बना रहेगा।
बड़ी खबर में देखिए, किडनी ट्रांसप्लांट के बाद सिंगापुर से दिल्ली लौटे लालू, एयरपोर्ट पर बेटी मीसा ने रिसीव किया, लालू ने हाथ जोड़कर किया अभिवादन। जी हाँ देखिए, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव शनिवार रात सिंगापुर से दिल्ली पहुंच गए हैं। वे सिंगापुर में पिछले करीब ढाई महीने से इलाज करा रहे थे। इसी दौरान उनका किडनी ट्रांसप्लांट भी किया गया। दिल्ली पहुंचने पर लालू को बेटी मीसा भारती ने एयरपोर्ट पर रिसीव किया। इस दौरान लालू ने हाथ जोड़कर सभी का अभिवादन किया। इसके पहले सिंगापुर से लालू यादव के रवाना होने की तस्वीरें सामने आई थी। ये तस्वीरें उनकी बेटी रोहिणी आचार्य ने अपने ट्विटर पर पोस्ट की थी। इन तस्वीरों के साथ ही रोहिणी ने भावुक पोस्ट भी लिखा था। उन्होंने लिखा था कि करबद्ध निवेदन है, आप सबसे बस इतनी विनती स्वीकार करें, एक बिटिया के तप को ना जाने देना व्यर्थ कभी, मेरे पापा की सेहत का ख्याल रखना आप लोग सभी। बड़ी खबर में देखिए, मंत्रिमंडल विस्तार पर फैसला डिप्टी सीएम तेजस्वी लेंगे, सीएम नीतीश कुमार ने कहा, उनसे पूछ लीजिए। कांग्रेस ने पूछा, नीतीश की कैबिनेट या तेजस्वी की है। जी देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को समाधान यात्रा में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा कि इस पर निर्णय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को लेना है, मुझे इस मामले में ज्यादा कुछ नहीं करना है, वह लोग निर्णय करके बता देंगे, इसके बाद हम घोषणा कर देंगे। जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जमुई में समाधान यात्रा पर थे। इस दौरान उनसे मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर सवाल किया गया। इस पर सीएम नीतीश कुमार ने स्पष्ट कहा कि मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव से पूछ लीजिए, यह निर्णय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को लेना है, उनसे पूछ लीजिए कि क्या कर रहे हैं। मंत्रिमंडल विस्तार जो होगा उसमें आरजेडी कांग्रेस को निर्णय लेना है कि किस किस को मंत्री बनाना है। बड़ी खबर में देखिए, 12 फरवरी यानी आज बीपीएससी पीटी पहली बार निगेटिव मार्किंग, चार लाख चौंतीस हजार छह सौ इकसठ अभ्यर्थियों ने किया है आवेदन, 850 केंद्रों पर होगी परीक्षा। जी देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग की सड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक होने और सभी परीक्षा केंद्रों को रद्द करने के साथ पुनर्परीक्षा लेने से न सिर्फ छात्र छात्राओं को काफी परेशानी हुई थी, बल्कि बिहार लोक सेवा आयोग की भी खूब फजीहत हुई थी। परीक्षा के बाद जिस तरह से नौ प्रश्नों के उत्तर आपत्ति के बाद बदले गए, उससे भी साफ हुआ कि डेढ़ सौ सवाल भी ठीक से नहीं पूछ पाता बिहार लोक सेवा आयोग। तब एक प्रश्न के बदले में पंद्रह और रिजल्ट भी देना पड़ा था। इसको लेकर छात्र छात्राओं का आंदोलन लगातार चलता रहा। मुख्यमंत्री आवास के बाहर पहुंचकर प्रदर्शन भी किया गया। अब तमाम चुनौतियों और सतर्कता के साथ आयोग अड़सठवीं पीढ़ी की परीक्षा 12 फरवरी यानी आज रविवार को लेने जा रहा है। आपको बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग अपने इतिहास में पहली बार नेगेटिव मार्किंग के तहत पीटी की परीक्षा लेने जा रहा है। सड़सठवीं परीक्षा के लिए कुल पदों की संख्या 324 है। वहीं 12 फरवरी रविवार को आयोजित पीटी को लेकर आयोग ने दिशा निर्देश भी अपने वेबसाइट पर जारी कर दिया है। आयोग ने साफ साफ कहा है कि कदाचार करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा।
बड़ी खबर में देखिए, हेमंत सोरेन से तेजस्वी यादव ने की मुलाकात, झारखंड के राजनीतिक हालात पर हुई है दोनों नेताओं में चर्चा। जी देखिए, दो दिवसीय दौरे पर झारखंड आए बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से उनके आवास पर औपचारिक मुलाकात की। इस दौरान आरजेडी के प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी, पार्टी के वरिष्ठ नेता श्याम रजक, पूर्व केंद्रीय मंत्री जयप्रकाश यादव और तेजस्वी यादव के राजनीतिक सलाहकार संजय यादव भी मौजूद रहे। तेजस्वी यादव रविवार को आरजेडी के कार्यकर्ता मिलन समारोह को संबोधित करेंगे। इसी दौरान पार्टी के कई वरिष्ठ नेता, पूर्व सांसद, पूर्व विधायक, झारखंड सरकार में मंत्री सत्यानंद भोक्ता सहित कई आरजेडी के नेता और कार्यकर्ता शामिल होंगे। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में बढ़ सकती है बिजली की दर, बिजली कंपनियों ने बिहार विद्युत विनियामक आयोग को दिया है प्रस्ताव। जी देखिए, रेलवे सहित बड़ी कंपनियों को बिहार में ओपन एक्सेस यानी खुले बाजार से बिजली की खरीद महंगी पड़ेगी। इसके एवज में उनको डेढ़ गुना तक अधिक बिजली दर के साथ ही बढ़ी हुई क्रॉस सब्सिडी का भुगतान करना पड़ सकता है। बिजली आपूर्ति कंपनियों ने south Bihar power distribution company और north Bihar power distribution company ने बिहार राज्य विद्युत विनियामक आयोग को ओपन एक्सेस, व्हीलिंग चार्ज और क्रॉस सब्सिडी के रूप में बढ़ोतरी का प्रस्ताव दिया है। इस प्रस्ताव पर बिहार विद्युत विनियामक आयोग बिजली कंपनी सहित सभी संबंधित पक्षों के साथ सुनवाई के बाद अंतिम निर्णय लेगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के यात्रियों के लिए खुशखबरी, होली पर पटना से दिल्ली, पुणे व मुंबई के बीच चलेगी स्पेशल ट्रेन। जी हाँ देखिए, बिहार छोड़कर रोजगार की तलाश में दूसरे राज्य गए अधिकांश लोग होली मनाने के लिए वापस घर आना चाहते हैं। इसी वजह से ट्रेनों में भीड़ बढ़ जाती है और लोगों को टिकट नहीं मिल पाती है। अब यात्रियों की इसी बढ़ती भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से चार जोड़ी होली स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। रेलवे ने पटना, आनंद विहार, मुजफ्फरपुर, यशवंतपुर, बरौनी, पुणे तथा जयनगर मुंबई के बीच होली स्पेशल ट्रेन का परिचालन करने का निर्णय लिया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में अब सिपाही भर्ती परीक्षा में अब तीन बार होगा चेहरा और बायोमेट्रिक मिलान, बदले नियम। जहाँ देखिए, बिहार में सिपाही भर्ती परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों का अब तीन बार चेहरे और अंगुलियों का बायोमेट्रिक मिलान होगा। परीक्षा में पारदर्शिता लाने और धांधली रोकने के लिए केंद्रीय चयन परिषद ने यह बदलाव किया है। परिषद के अध्यक्ष एस के सिंघल ने शनिवार को प्रेस वार्ता में परीक्षा आयोजन में होने वाले तकनीकी बदलावों की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि परीक्षा में नकल कैसे रोकी जाए और पारदर्शिता कैसे बढ़े, इसको लेकर उत्तर प्रदेश भर्ती बोर्ड के वरीय अधिकारियों के साथ बैठक की गई थी। इसमें एक दूसरे राज्य की बेहतर तकनीकों को अपनाने पर विचार विमर्श हुआ है।
घर में देखिए पटना गया मेमू पैसेंजर ट्रेन का बदला गया समय। जी देखिए गया से पटना व पटना से गया जाने वाले रेल यात्रियों के लिए खास खबर है। पटना गया मेमू ट्रेन के समय में परिवर्तन किया गया है। इसकी जानकारी लगातार पूछताछ कार्यालय से रेल यात्री को दी जा रही है ताकि रेल यात्री को रेल सफर करने में परेशानियों का सामना न करना पड़े। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बारह फरवरी से गाड़ी संख्या zero three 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 seven Patna Gaya MEMU का गया स्टेशन पर संशोधित आगमन समय नौ बजकर तीस मिनट में खुलेगी। वहीं गाड़ी संख्या जीरो तीन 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 पाँच पटना गया मेमू का गया स्टेशन पर संशोधित आगमन समय आठ बजकर बीस मिनट में खुलेगी। वहीं इसके अलावा गाड़ी संख्या जीरो तीन दो छः तीन पटना गया मेमू का गया स्टेशन पर संशोधित आगमन समय एक बजकर पाँच मिनट में कर दिया गया है। वहीं शाम में खुलने वाली गाड़ी संख्या जीरो तीन तीन छः पाँच पटना गया मेमू का गया स्टेशन पर संशोधित आगमन समय चार बजकर पैंतालीस बजे यानी कि शाम को किया गया है। बड़ी खबर में देखिए इकतीस मार्च तक आधार से लिंक करा ले पैन, नहीं तो रद्द होगा। जब देखिए सभी पैन कार्ड को इकतीस मार्च तक आधार से लिंक कराना अनिवार्य है। यदि इकतीस मार्च तक पैन लिंक नहीं हुआ तो यह अवैध और निष्क्रिय हो जाएगा। आयकर विभाग ने अपने सत्यापित ट्विटर अकाउंट पर इस बात की जानकारी साझा की है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पैन कार्ड धारक W W dot income tax dot government dot in पर जाकर ऑनलाइन माध्यम से अपने पैन कार्ड को वैध आधार कार्ड से जोड़ सकते हैं। इसके लिए हजार रुपये का शुल्क देना होगा। वहीं सूत्रों की माने तो आधार कार्ड से पैन कार्ड तभी लिंक होगा जब आधार कार्ड अपडेट रहेगा और दोनों कार्ड पर दी गई जानकारी एक समान होगी। साथ ही लोग कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर भी बहुत आसानी से यह प्रक्रिया पूरी कर सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए गलत मूल्यांकन करने वाले शिक्षकों पर लगेगा दस हजार का जुर्माना, छीन लिया जाएगा यह अधिकार। यह देखिए सीबीएसई के दसवीं और बारहवीं परीक्षा की उत्तर पुस्तिका में गलत मूल्यांकन करने वाले शिक्षकों पर जुर्माना लगेगा। साथ ही जो शिक्षक अंक जोड़ने, स्टेप वाइज अंक देने, अधूरा मूल्यांकन करने जैसी गलतियां करेंगे उनको आगे से मूल्यांकन में शामिल नहीं किया जाएगा और उनको हमेशा के लिए इस कार्य से अलग कर दिया जाएगा। गलती करने वाले शिक्षक पर अधिकतम दस हजार तक जुर्माना लगाया जा सकता है। सीबीएसई ने उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन को लेकर सूचना सभी स्कूल को भेज दी है। बोर्ड ने स्कूल को कहा है कि मूल्यांकन में लापरवाही करने वाले शिक्षक पर कार्रवाई भी की जाएगी। साल 2022 के दसवीं और बारहवीं की परीक्षा के मूल्यांकन में परीक्षकों ने कई गलतियां की थी। रिजल्ट जारी होने के बाद छात्रों ने उत्तर पुस्तिका के पुनः मूल्यांकन के लिए आवेदन किया तो कुछ गलतियां सामने आई। बिहार में 200 से ज़्यादा शिक्षकों ने उत्तर पुस्तिका पर अंक देने में गड़बड़ी की थी। कई शिक्षकों ने अंक कम दिए तो कुछ ने अंक जोड़ने में गलती की, कुछ ने अधूरा मूल्यांकन किया। कई शिक्षकों ने कॉपी पर अंक कुछ और एंट्री में कुछ और अंक लिख दिए। बड़ी खबर में देखिए बिहार में सातवें चरण के शिक्षक बहाली जल्द, पचास फीसदी पदों पर सीधी नियुक्ति, प्रशासन को भेजी गई नियमावली। जी देखिए बिहार में सभी तरह के शिक्षक की नियुक्ति के लिए एक ही प्रकार की नियमावली बनाई गई है। शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया से जुड़ी नियमावली के विभागीय प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी है।
प्रस्तावित नियमावली की खास बात यह होगी कि रिक्त पदों में से 50 फ़ीसदी पद पदोन्नति से भरे जाएँगे। साथ ही प्रस्तावित नियमावली में अर्जित अवकाश दो गुना कर दिया गया है। वहीं देखिए, शिक्षा मंत्री के अनुमति के बाद औपचारिक मंजूरी के लिए प्रस्ताव सामान्य प्रशासन, वित्त और विधि विभाग को भेज दिया गया है। उम्मीद जताई जा रही कि होली से पहले कैबिनेट हर हाल में शिक्षक नियमावली हरी झंडी दे दी है। जानकारी के मुताबिक नियमावली में नियुक्तियों और प्रमोशन के अलावा सेवा शर्तों पर विशेष रूप से फोकस किया गया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।